एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में मनीष नाम का एक लड़का रहता था। मनीष बहुत ही चंचल और मजाकिया स्वभाव का था। वह हर समय कुछ न कुछ शरारतें करता रहता था, जिससे गांव वाले कभी-कभी परेशान भी हो जाते थे, लेकिन उसकी मासूमियत और हंसी मजाक से सबका दिल जीत लेता था। एक दिन मनीष ने सोचा कि कुछ नया मजेदार किया जाए। उसने अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक योजना बनाई। गांव के किनारे एक पुराना कुआं था, जिसे लोग बहुत डरावना मानते थे। मनीष ने सोचा, क्यों न इस कुएं का इस्तेमाल करके गांव वालों को थोड़ा डराया जाए। मनीष और उसके दोस्तों ने कुएं के पास जाकर सफेद चादर ओढ़ ली और रात को गांव वालों को डराने लगे। उन्होंने चादर ओढ़कर भूत की तरह आवाजें निकालनी शुरू की। गांव वाले डरकर अपने अपने घरों में छिप गए और कुएं की ओर देखना भी बंद कर दिया। मनीष और उसके दोस्त इस पर खूब हंसे और खुश हुए। अगले दिन गांव के मुखिया ने घोषणा की कि गांव में एक संत आए हैं जो हर समस्या का समाधान कर सकते हैं। मनीष ने सोचा कि संत से भी थोड़ा मजाक किया जाए। वह संत के पास पहुंचा और अपनी शरारत की कहानी बताई। संत ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा, शरारत करना बुरी बात नहीं है, लेकिन हर शरारत का एक अंत भी होता है। मनीष ने संत की बातों को हल्के में ली और अपनी शरारतें जारी रखीं। कुछ दिनों बाद गांव में एक असली भूत की खबर फैल गई। मनीष ने सोचा कि यह भी किसी की शरारत होगी। वह अपने दोस्तों के साथ मिलकर भूत को पकड़ने की योजना बनाने लगा। रात को जब मनीष और उसके दोस्त भूत पकड़ने के लिए निकले तो अचानक से एक सफेद चादर में लिपटा आदमी उनके सामने आ गया। मनीष ने सोचा कि यह कोई और नहीं बल्कि
उसके दोस्तों में से ही कोई है। उसने चिल्लाते हुए कहा, देखो, मैंने तुम्हें पकड़ लिया। लेकिन जब चादर हटाई गई तो वहां असली संत खड़े थे। संत ने मनीष से कहा, बेटा, शरारत का अंत यही है कि कभी-कभी हम खुद फंस जाते हैं। मनीष ने अपनी गलती मानी और संत से माफी मांगी।